Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़ आज से मैं आप लोगों के साथ में अपने छोटे छोटे व्लॉग्स जो हैं वो शेयर करने वाली हूँ। तो आज है ट्वेंटी फ़र्स्ट जून और अभी बज रहे हैं दोपहर के एक। तो हम लोगों ने खाना वगैरह खा लिया है, वो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर नहीं किया, वो क्लिप मैंने नहीं डाली है। तो अभी जो है वो मैं बस यहाँ पर खड़ी हुई थी थोड़ी देर बाहर देखने के लिए। तो अभी जो तूफ़ान आया था उसकी वजह से आप देख सकते हैं दिल्ली में भी वेदर कुछ इसी तरीके का है कि थोड़े बहुत बादल ही हो रहे हैं। तो ऐसे में कुछ ठंडी ठंडी चीज़ तो पीना बनता है। तो मैंने लिया है अभी ये मदर डेयरी का चॉकलेट फ्लेवर्ड मिल्क। तो इसमें और भी बहुत सारे फ्लेवर्स आते हैं, आप देख सकते हैं आपको जो भी फ्लेवर पसंद हो। एक मैंने इसका कोल्ड कॉफ़ी वाला भी मंगाया था क्योंकि कोल्ड कॉफ़ी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं बनाती भी हूँ और मैं आप लोगों के साथ में उसकी रेसिपी ज़रूर से शेयर करूँगी। तो अभी तो फ़िलहाल मैं पी रही हूँ अपनी चॉकलेट ड्रिंक मदर डेयरी की। और इस विंडो को कर देते हैं बंद। तो बाकी सारा काम तो कंप्लीट हो चुका है, तो बस अभी मुझे लगानी है वॉशिंग मशीन, जो कि मेरे घर में ये एक छोटी सी बालकनी है जिसको हमने इस तरीके से कवर किया हुआ है यहाँ से। और ये है मेरी वॉशिंग मशीन जिसमें कि मैंने यहाँ पर अपने जो भी गंदे कपड़े थे वो सारे यहाँ पर डाले हुए हैं। तो मेरे चैनल पर आपको बहुत सारे लिक्विड डिटर्जेंट्स का वीडियो मिल जाएगा। तो मैंने एरियल एंड सर्फ एक्सेल दोनों के डाले हुए हैं। एंड अब की बार गाइज मैंने ये मंगाया है गोदरेज का जिन जेंटल लिक्विड डिटर्जेंट, जो कि ना टू के जी का सुपर सेवर पैक है। तो ये मैंने बिग बास्केट से मंगाया है। कल मैंने बिग बास्केट से कुछ सामान मंगाया था, वो भी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी मैंने क्या क्या वहाँ से मंगाया है। ओवरऑल घर की जो भी ग्रॉसरीज़ होती हैं, छोटी मोटी चीज़ें जो बच्चों को पसंद होती हैं, थोड़ा बहुत ना स्नैक्स वगैरह टाइप में जो हम रखते हैं। तो ये टू नाइन्टी रुपीज़ यहाँ पर मेंशन किया है। I think मैंने इसको टू सेवेंटी रुपीज़ का परचेज़ किया। तो थोड़ा बहुत रिबेट तो आपको ऑनलाइन शॉपिंग से मिल जाता है, तो आप भी इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। गाइस बेडशीट्स वगैरह जो है ना उनको ये अच्छे से क्लीन कर देता है। ये देखिए, ये एरियल वाला भी मैंने खुला ही रखा हुआ है, ये यहाँ से काफ़ी मैंने इसको यूज़ किया हुआ है। I think शायद इतना ही बचा है ये। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे एकदम वाइट क्लोथ्स वगैरह धोने होते हैं, जैसे हस्बैंड के क्लोथ्स होते हैं या छोटे बच्चों के होते हैं ना जेंटल क्लोथ्स, तो आप उसके लिए एरियल टॉप लिक्विड यूज़ कर सकते हैं। और जैसे थोड़ा अगर बेड शीट्स वगैरह हैं, सोफ़े के कवर वगैरह हैं, या रेगुलरली के जो भी क्लोथ्स होते हैं ना, नॉर्मल वाले कपड़े हैं जैसे कि, तो उन सब के लिए आप इसे डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। जैसे घर में होते हैं ट्राउज़र्स वगैरह पड़े होते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप इससे क्लीन कर सकते हैं। तो ये अच्छे से उनको क्लीन कर देता है। लेकिन जैसा इस पर मेंशन किया है ना, clothes that shines like new, तो इतना तो नहीं होता है। एरियल से कपड़े अगर आप वॉश करें ना तो बिल्कुल भी आपके क्लोथ्स कैसे भी हैं, बिल्कुल भी डैमेज नहीं होंगे। और इसकी स्मेल भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसको मैंने जस्ट इसी चीज़ के लिए रखा है कि सोफ़ा कवर वगैरह जिस दिन ज़्यादा हो ना, जैसे बेड शीट्स वगैरह आपने सारी चेंज करी हैं तो उस टाइम पर आप इसे डाल करके क्लीन कर सकते हैं। तो मौसम चाहे कितना भी अच्छा हो रहा हो, लेकिन एसी के बिना गाइस बिल्कुल भी काम नहीं चल रहा है। ये देखिए बाहर मौसम तो बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है कि मतलब बारिश का, बट एसी के बिना बिल्कुल भी नहीं, इतनी ह्यूमिडिटी है, थोड़ा सा बाहर निकलते ही पसीना आ रहा है। तो अभी ऑलमोस्ट काम फिनिश कर दिए हैं, कपड़े वॉशिंग मशीन में लगा दिए हैं। तो चलते हैं अपने रूम में, जिसमें कि शायद बच्चे टीवी देख रहे हैं। तो अगर आपके भी घर में बच्चे हैं तो डेफिनेटली यही हाल आपके घर में भी होता होगा। तो सारे बेड वगैरह पे यही सब मिलते हैं, पूरे घर में यही सब होते हैं। एक ये भी है, हाँ इसे दे दें, चुप हो जाओ। तो ये देखिए गाइज़, ये सारे मेरे बेड पर ही इकट्ठे हैं। आपके घर में बेबीज़ हैं, बच्चे हैं, तो डेफिनेटली आपको पता होगा घर में यही सब रहता है आपके मैक्सिमम टाइम, चाहे आप कितनी भी सफाई कर लें, बट कोई बात नहीं, यही घर की रौनक भी हैं। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आज की ये मेरी वीडियो यहीं तक है, और हो सकता है शाम को भी मैं इवनिंग में कोई अपना क्लिप डाल दूँ अगर हम कहीं बाहर वगैरह गए। तो इस तरीके से मैं गाइज़ आप लोगों के साथ में डेली की अपनी व्लॉगिंग शेयर करूँगी आज से, जिसमें कि जो भी मेरा रूटीन होता है, मैं ट्विंस बेबी मदर हूँ, तो जो भी मेरे ट्विंस का होगा रूटीन वो शेयर करूँगी, अपना मेकअप के लिए रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं उनका व्लॉग शेयर करूँगी, क्योंकि अभी तक मैं रिव्यूज़ अपने इस चैनल पर डालती थी, अभी मैं व्लॉगिंग आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो जो भी मेरा लाइफ अपडेट होगा, मेरी डेली व्लॉगिंग का, मेरा जो भी डेली रूटीन होगा अपने बेबीज़ के साथ में, वो सारी चीज़ें इस मैं वीडियो में अपने व्लॉग्स में शेयर करूँगी। Thank you guys, bye bye.